हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to Priyanka kitchen studio. तो आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटी सी अरबी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना उतनी ही आसान है। बहुत ही क्विक और झटपट से बन के तैयार होती है। तो चलिए टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से छील लेना है। तो आप एक नाइफ़ ले लीजिए और इसको इस तरह से रगड़ लीजिए, कुरेद लीजिए, जिससे इसका जो ऊपर का जो छिलका होता है ना, वो आसानी से निकल जाता है। यहाँ पे मैंने इसे पहले अच्छे से धुला नहीं है, धुलेंगे हम बाद में, क्योंकि पहले अगर आप इसे वॉश कर देंगे ना तो ये हाथों में बहुत ज़्यादा फिसलने लगती है। तो इससे अच्छा पहले आप इसे अच्छे से छील लीजिए। छीलने के बाद इसे तीन से चार बार साफ़ पानी से वॉश कर लीजिए और अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे जैसे हम आलू की भुजिया सब्ज़ी काटते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से काट के तैयार कर लूँगी। आप चाहें तो पहले इसे काट लीजिए, उसके बाद वॉश कीजिए, क्योंकि क्या होता है, धुलने के बाद ये फिसलती है तो हो सकता है आपको काटने में थोड़ी प्रॉब्लम आए। तो इस तरह से काट के तैयार कर लिया है मैंने। अब एक कढ़ाई गरम की है, उसमें डाल दिया दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम होने पर इसमें डाल देंगे दो टीस्पून अजवाइन। अजवाइन ज़रूर डालिएगा अरबी की सब्ज़ी में, बहुत ही टेस्टी लगती है इसकी सब्ज़ी इस तरह से। और तीन हरी मिर्च डाल देंगे, जिसको कि बीच से मैंने स्लिट कर लिया था। फ्लेम को बिल्कुल लो रखा है मैंने, लो फ्लेम पर इसे हल्का सा भून लेना है, जिससे अच्छी सी खुशबू आने लगे। इसके बाद क्या करेंगे, जो अरबी हमने काट के रखी है ना, वो हम इसमें डाल देंगे। फ्लेम को यहाँ पे मीडियम टू हाई कर देंगे। और अब हमें इसे थोड़ी देर तक भुनना है। और यहाँ पे क्या होता है, अरबी की जो सब्ज़ी है इसमें थोड़ा सा लिसलिसापन सा होता है, तो पहले हमें इसे थोड़ी देर तक भुनना है ताकि इसका जो लिसलिसापन है वो चला जाए। तो इसे ढक देते हैं और इसके हम आगे मसाले की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले ली है चार लहसुन की कलियाँ, मैंने बड़े साइज़ की लहसुन ली हुई है, तो चार कली ली हुई है। लहसुन का फ्लेवर अरबी की सब्ज़ी में बहुत अच्छा आता है, तो इसे ज़रूर डालिएगा और पेट के लिए भी अच्छा होता है। इसे अच्छे से कूट लिया है मैंने। और इधर जो अरबी भुन रही थी वो भी अच्छे से भुन के तैयार हो गई है। इसका जो लिसलिसापन है वो अच्छे से चला गया है, निकल गया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मसालों में सबसे पहले जो हमने लहसुन कूट के रखा है वो डाल देते हैं। नमक डाल देंगे हाफ टी स्पून लगभग स्वाद के अनुसार, और यहाँ पे वन टीस्पून डाल देंगे हल्दी पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर से इसे थोड़ी देर के लिए ढक के रख दीजिए ताकि जो हमारी अरबी है वो अच्छे से गल जाए। तो इसे पकने में, यहाँ पे गलने में लगभग यहाँ पे तीन से चार मिनट ही लगेंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा और लो फ्लेम पर इसे ढक के थोड़ी देर छोड़ दीजिए ताकि ये आसानी से गल के तैयार हो जाती है। थोड़ी देर के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से ये गल गई है। अभी इसका कलर बिल्कुल वैसे ही है, सेम है, अभी ये ब्राउन नहीं हुई है। तो अभी हमें क्या करना है, इसमें कुछ और मसाले हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे डाल दिया मैंने हाफ टी स्पून आमचूर पाउडर, ये ज़रूर डालिएगा। और हाफ टी स्पून इसमें डाल देंगे गरम मसाले का पाउडर, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आमचूर पाउडर अरबी की सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसे ज़रूर डालिएगा। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर से हमें इसे तब तक भुनना है जब तक कि हमारी जो अरबी है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, बिल्कुल कुरकुरी ना हो जाए।
बिल्कुल आप इसे लो फ्लेम पे भुनिएगा जिससे ये अच्छे से कुरकुरी हो जाती है। थोड़ी देर के बाद यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अच्छे से इसके ऊपर ब्राउन कलर आ गया है। हमारी ये सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है और बिल्कुल अच्छे से ये कुरकुरी हो गई है ऊपर से। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो एक बार इस तरीके से अरबी की सब्ज़ी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अजवाइन के साथ ये सब्ज़ी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, पूड़ी पराठे के साथ खा सकते हैं, चावल दाल के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही गज़ब की सब्ज़ी बनती है। और अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। साइड में बेल आइकन दिया हुआ है, उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आप लोग को सारी जो मेरी वीडियो है आएगी आगे वो आप लोग को मिलती रहेगी नोटिफिकेशन। मिलती हूँ आप लोगों से मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.